फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल फिनोवेशंस अपडेट्स, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है और आज का फर्स्ट अपडेट है Glenmark Pharma और Hetero Labs के बाद अब सिप्ला ने कोरोना मरीजों के लिए Remdesivir का Generic medicine पेश किया है। कंपनी ने दवा का नाम सिप्रेमी रखा है। इसे यूएस ड्रग रेगुलेटर यूएसएफडीए ने कोविड 19 के मरीजों को इमरजेंसी सिचुएशन में देने की परमिशन दी है। दवा के प्राइस को लेकर फिलहाल कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। Remdesivir एकमात्र दवा है जिसे यूएसएफडीए ने कोविड 19 के मरीजों के इलाज के लिए इमरजेंसी उपयोग की परमिशन दी है। नेक्स्ट अपडेट है, Yes Bank ने 20 June को एक्सचेंज को दी गई जानकारी में बताया कि Reserve Bank of India ने बैंक की उस एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया है जिसमें Upper Tier II Bonds के बकाया इंटरेस्ट के 29 June तक भुगतान के लिए परमिशन मांगी गई थी। आरबीआई ने Yes Bank के इनसफिशिएंट कैपिटल का हवाला देते हुए उसकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया है, जिसके चलते Yes Bank 29 June के लिए due Upper Tier II bond के 10.25% के दर पर होने वाले ब्याज भुगतान को पूरा करने में सक्षम नहीं होगा। आपको बता दें कि बैंक ने 27 मई को आरबीआई के पास एक एप्लीकेशन भेजी थी जिसमें Upper Tier II bond पर 29 June को किए जाने वाले ब्याज भुगतान को परमिशन देने की अपील की गई थी। नेक्स्ट अपडेट है, कोरोना काल भारत में रुकने का नाम नहीं ले रहा। भारत लॉकडाउन से अनलॉक की ओर कदम रख चुका है। इस अनलॉक में सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमित मरीज सामने आए हैं। हर दिन नया रिकॉर्ड बन रहा है। Coronavirus को बढ़ता देखकर गवर्नमेंट ने health workers के लिए जो insurance scheme लॉन्च की थी, जो कि 30 June को समाप्त हो रही थी, उसे September तक बढ़ाने का फैसला किया है। इस स्कीम के तहत डॉक्टर्स, नर्सेज और दूसरे हेल्थ केयर वर्कर्स को 50-50 लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर देने का ऐलान किया था। हेल्थ केयर वर्कर्स फिलहाल Coronavirus संक्रमित मरीजों के इलाज में दिन रात जुटे हैं। स्कीम के तहत न्यू इंडिया इंश्योरेंस ने पूरे देश में 22.12 लाख हेल्थ केयर वर्कर्स को 50-50 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस देने के लिए कहा था। नेक्स्ट अपडेट है, mid tier IT company Hexaware Technologies के बोर्ड ने कंपनी के shares को delist करवाने के Proposal को परमिशन दे दी है। ये परमिशन मर्चेंट बैंकर की सिफारिश के आधार पर दी गई है। कंपनी ने June के शुरुआत में ही इस बात की सूचना दी थी कि उसके प्रमोटर बेरिंग पीई एशिया की डीलिस्टिंग की योजना है। कंपनी ने अपने shares को Stock Exchanges से delist करवाने के लिए 12 June को आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज को मर्चेंट बैंकर के रूप में अपॉइंट किया था।
मर्चेंट बैंक ने 18 जून को अपनी रिपोर्ट दी, जिसके आधार पर ही कंपनी के बोर्ड ने इस डीलिस्टिंग को परमिशन दे दी है। नेक्स्ट अपडेट है, Reliance Industries Limited सोमवार को शेयर बाजार में कारोबार की शुरुआत तेजी के साथ 150 अरब डॉलर का market capitalization हासिल करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई। बॉम्बे stock exchange में सोमवार को कारोबार की शुरुआत में रिलायंस इंडस्ट्रीज का market capitalization 28,248.97 crore rupees बढ़कर 11,43,667 crore रुपीस यानी करीब 150 अरब डॉलर पर पहुंच गया। बॉम्बे stock exchange के सेंसेक्स में इस कंपनी का शेयर प्राइस शुरुआती दौर में 2.53% बढ़कर 1804.1 रुपीस की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया। वहीं नेशनल stock exchange में भी ये 2.54% बढ़कर 1804.2 रुपीस पर अब तक के हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गया। Reliance Industries Limited इससे पहले शुक्रवार को 11 लाख करोड़ रुपीस का market capitalization का आंकड़ा पार करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई थी। नेक्स्ट अपडेट है, फॉरेन Portfolio Investors ने जून में अब तक Indian Capital Markets में टोटल 17,985 crore रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। उन्होंने बाजार में लगातार बढ़ रहे लिक्विडिटी और हाई रिस्क कैपेबिलिटी के चलते ये इन्वेस्टमेंट किया है। डिपॉजिटरी से मिले डेटा के अनुसार फॉरेन इन्वेस्टर्स ने 1 से 19 जून के बीच इक्विटी में 20,527 crore रुपीस का नेट इन्वेस्टमेंट किया। हालांकि उन्होंने बॉन्ड मार्केट से 2,569 crore रुपीस का विड्रॉल भी किया। इस तरह इस पीरियड के दौरान डोमेस्टिक कैपिटल मार्केट में उनका कुल नेट इन्वेस्टमेंट 17,985 crore रुपीस रहा। इससे पहले फॉरेन इन्वेस्टर्स लगातार तीन महीनों तक प्योर सेलिंग करते रहे। उन्होंने मई में 7,366 crore रुपीस निकाले थे। अप्रैल में उनका विड्रॉल 15,403 crore रुपीस रहा, जबकि मार्च में उन्होंने रिकॉर्ड 1.1 लाख करोड़ रुपीस विड्रॉल किए थे। नेक्स्ट अपडेट है, Amazon 27 जून से sale event Small Business Day का थर्ड एडिशन शुरू कर रहा है। 27 जून को भारत में एमएसएमई डे के रूप में मनाया जाता है। इस ऑनलाइन sale event से स्मॉल बिजनेसमैन, कारीगरों, बुनकर, माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स और स्टार्टअप्स को काफी मदद मिलेगी। कोरोना महामारी की वजह से इन लोगों पर काफी बुरा असर हुआ था। Amazon इंडिया के MSME empowerment and seller experience के चीफ प्रणव भसीन इस इवेंट को लेकर 23 जून को पूरी जानकारी देंगे। ये Amazon का तीसरा इवेंट होगा जो मेनली स्मॉल ट्रेडर्स के लिए होगा। नेक्स्ट अपडेट है, Pharmaceutical company Glenmark Pharma के shares में आज जबरदस्त तेजी देखने को मिली है। दरअसल शनिवार को कंपनी ने फैबीफ्लू नाम से अपनी एंटीवायरल ड्रग फेविपिराविर लॉन्च कर दी है। इसका कोरोना के हल्के संक्रमण के मामलों में इस्तेमाल होगा। इस दवा की 34 गोलियों के एक पत्ते की कीमत पैंतीस सौ रुपए है। इस तरह एक गोली की कीमत एक सौ तीन रुपए।
रुपए आ रही है। इस ऐलान के बाद आज कंपनी के शेयर्स मैक्सिमम 40 परसेंट तक की छलांग लगाकर 572.7 रुपीस के प्राइस तक पहुंच गए। ये कंपनी के शेयर में एक दिन में आई सबसे बड़ी तेजी है। नेक्स्ट अपडेट है, एशिया के सबसे रिच मैन Mukesh Ambani के लिए ये साल काफी बेहतर साबित हो रहा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन Mukesh Ambani की वेल्थ बढ़कर 64.5 अरब डॉलर तक पहुंच गई है। इससे वो दुनिया के टॉप 10 रिच लोगों की लिस्ट में शामिल हो गए हैं। खास बात यह है कि दुनिया के टॉप 10 रिचेस की लिस्ट में अंबानी एकमात्र एशियाई शख्स हैं। उन्होंने ओरेकल के लैरी एलिसन और सबसे अमीर महिला फ्रांस की फ्रांकोइस बेटाकोट मेयर्स को पीछे छोड़कर नौवां पायदान अपने नाम किया है। Mukesh Ambani के पास रिलायंस इंडस्ट्रीज की 42 परसेंट हिस्सेदारी है। उन्हें हाल ही में जियो प्लेटफॉर्म के लिए हुई डील्स का खासा फायदा मिला है। इन्हीं डील्स की वजह से उन्होंने Corona वायरस की महामारी के बाद भी मार्च 2021 से काफी पहले ही कंपनी को डेट फ्री कर दिया है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। दोस्तों, फिनोवेशंस लाया है आपके लिए खास ऑफर, जिसमें आपको मिल रहा है फिनोवेशंस के सभी कोर्सेज पर अब तक का सबसे बड़ा 50% डिस्काउंट। ऑफर सिर्फ 25 June तक के लिए वैलिड है, इसीलिए इस खास ऑफर का फायदा जरूर उठाएं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस और स्टॉक मार्केट को सीखने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.finnovations.com जरूर विजिट कीजिए। अपनी किसी भी क्वेरी के लिए eight two eight seven nine three six four five one और eight two eight seven nine three six four five two number पर कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो को देखने और हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।